Trainee verification 2024, जिन छात्रों का अभी भी परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट नहीं हुआ है, यानी कि PRN number नहीं मिला है, तो उन छात्रों को अब घबराने की ज़रूरत नहीं है। 30 अप्रैल 2024 जो लास्ट डेट थी वो डेट फिर से एक बार एक्सटेंड हो गई है और सरकार जो है वो विभिन्न स्टेट से जो है डायरेक्टरेट जनरल ऑफ ट्रेनिंग मतलब DGT ने फिर से डेटा मांगा है कि कौन कौन से छात्र रह गए हैं, जो बचे हुए छात्र जिनका परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट नहीं हुआ है, उन छात्रों का डेटा फिर से आप लोग DGT को अवेलेबल कराइए ताकि ऐसे छात्रों का परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेशन का कार्यक्रम पूर्ण किया जाए सफलतापूर्वक। तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जो डेट है वो कब तक एक्सटेंड हो गई है और जो स्टेट द्वारा नया डेटा कब तक अपलोड होने वाला है जो DGT के पोर्टल पर, SID के पोर्टल पर, वो सब कुछ इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। साथ में जिन लोगों के परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो चुके हैं या फिर जिनके नहीं हुए हैं उनके 100% हो जाएंगे, तो आप लोग ITI के एग्ज़ाम की तैयारी करना शुरू कर दीजिए। अब मैंने अपने चैनल पर employability skill, workshop calculation, electrician, इन सब की तैयारी स्टार्ट कर दी है, तो आप लोग मॉडल पेपर देखते रहिए ताकि एक साथ आपके जो है ऊपर बर्डन ना पड़े, ताकि आप लोग जो है वो अच्छे परीक्षा में नंबर लेके आएँ। चलिए हम बात कर लेते हैं डायरेक्ट। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो लिखा है कि pending trainee data upload by state, UT, unit territory और डायरेक्टेड थ्रू API और टेम्पलेट। तो जो स्टेट के द्वारा या UT के द्वारा जो है वो डेटा अपलोड होना है वो 13 मई से 16 मई के बीच में जो DGT का पोर्टल है SID उस पर डायरेक्ट अपलोड हो जाएगा। और ये काम कौन करेगा? स्टेट मतलब राज्य ये काम करेंगे। फिर ट्रेनी वेरिफिकेशन होगा, वो लास्ट डेट आप लोग देख सकते हैं 31 मई 2024 कर दिया है। और ये किसके द्वारा होगा? ये ट्रेनी द्वारा होगा, मतलब छात्र द्वारा होगा, और ITI जो है वो इसको इंश्योर करेगा, कंप्लीट कराने में सारे स्टेप्स के लिए फॉलो कराएगा, हेल्प करेगा। तो जिन छात्रों का अभी भी परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं आया है, 31 मई अब लास्ट डेट हो गई है, उससे पहले पहले आप अपना परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो जनरेट करा लें। साथ में जिन छात्रों का मोबाइल नंबर चेंज किया करना है उसका डेटा जो है उत्तर प्रदेश का साइट पे भरा जा रहा है, मैंने आपको बताया, भरवा लीजिए। ये डेटा भी आपको 13 से 16 के बीच में वहाँ पर अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपका नंबर चेंज होके आप फिर जो है वो कर सकते हैं अपना फिर से वेरिफिकेशन। ये वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।